हेलो दोस्तों, सीबीएसई बोर्ड टर्म टू के एग्जाम्स और साथ ही साथ टर्म वन के रिजल्ट को लेकर चौंकाने वाला अपडेट निकल के सामने आ रहा है। यानी कि बात करें तो कल सुप्रीम कोर्ट में जो सबसे पहली जो सुनवाई होगी वो आपके क्लास ट्वेल्व के स्टूडेंट्स और साथ ही साथ क्लास टेन के स्टूडेंट्स जिनका टर्म टू के एग्जाम्स को छब्बीस अप्रैल से कराने को लेकर कहा गया है, उस एग्जाम को कैंसिल करने की जो पीआईएल है और साथ ही साथ असेसमेंट लागू करने को लेकर जो सुप्रीम कोर्ट में बातें कही गई है उस पर जो है कल सुनवाई होने वाली है। तो ऐसे में एक सबसे बड़ी अपडेट जो आप लोग के लिए पहली अपडेट निकल के सामने आ रही है, सुप्रीम कोर्ट के सुनवाई से पहले ही आप लोग के लिए एक चौंकाने वाला भी अपडेट निकल के सामने आ गया है। यानी कि बात करें तो कल सुप्रीम कोर्ट में जो भी बातें रखी जाएगी उसमें छात्रों का जो ओपिनियन होगा एग्जाम को लेकर, छात्रों का जो पक्ष होगा एग्जाम को लेकर, वो जो है वहां पे रखा जाना है और इसी के अकॉर्डिंग जो है सुप्रीम कोर्ट भी फैसले करेगा। तो ऐसे में कल के हियरिंग से पहले जो बच्चों की राय है वो जानना बेहद जरूरी होने वाला था। तो इसी को लेकर देश भर में एक सबसे बड़ा पोल कंडक्ट करवाया गया, जिसका रिजल्ट जो निकल के सामने आया है, यानी पोल के अकॉर्डिंग बच्चों ने जो अपनी बातों को रखी है वो आप लोग जानेंगे तो आप लोग भी सोच में पड़ जाएंगे। सबसे पहले मैं आपको पोल ही दिखा देता हूं। आप लोग यहाँ पे देखिएगा, पोल में सिंपल सा सवाल था टेन ट्वेल्व के स्टूडेंट्स को लेकर, यानी कि कल जो हेयरिंग होगी उससे पहले बच्चों का पक्ष जानने के लिए एक पोल को कंडक्ट करवाया गया, जिसमें बच्चों से सिंपल पूछा गया टर्म टू के एग्जाम को लेकर आप लोग अपना ओपिनियन यहाँ पे शेयर करिए, एग्जाम को लेकर आप लोग वोट करके बताइए एग्जाम को लेकर कौन सी बातें हैं जो सुप्रीम कोर्ट में कल रखनी चाहिए। सबसे ज़्यादा जो मैक्सिमम वोटिंग हुई है वो यहाँ पे आप लोग देखिएगा 63% से ज़्यादा छात्रों का ये कहना है टर्म टू के एग्जाम को लेकर कि टर्म टू के एग्जाम्स को नहीं कराया जाना चाहिए, इंटरनल असेसमेंट को लागू कर देना चाहिए। सबसे ज़्यादा वोटिंग जो है इस पर हुई है और साथ ही साथ जो है सिक्स परसेंट के करीब छात्रों का कहना है कि टर्म टू के एग्जाम को ऑनलाइन किया जाना चाहिए। और वहीं दूसरा जिस पे सबसे ज़्यादा वोटिंग हुई है वो आपका रहा यहाँ पे twenty five percent point nine nine, यानी ट्वेंटी सिक्स परसेंट के अराउंड छात्रों का ये कहना है कि टर्म टू के एग्जाम को ऑफलाइन कराया जाना चाहिए तय शेड्यूल के मुताबिक, यानी छब्बीस अप्रैल से जो एग्जाम शुरू करने की बात कही गई है उसी अकॉर्डिंग जो है छब्बीस परसेंट छात्रों का कहना है कि एग्जाम को छब्बीस अप्रैल से ही शुरू होना चाहिए। और साथ ही साथ फाइव परसेंट के अराउंड छात्रों का ये कहना है कि टर्म टू के एग्जाम्स को और ज़्यादा पोस्टपोन किया जाना चाहिए और उसके बाद जो है ऑफलाइन किया जाना चाहिए। जिसमें आप लोग सबसे ज़्यादा देखिए, सबसे ज़्यादा जो हाईएस्ट वोटिंग हुई है उसी को यहाँ पे कंसाइडर किया जाना है। यहाँ पे देखिएगा साफ साफ एग्जाम को लेकर बच्चों की राय यहाँ पे साफ साफ दिख रही है कि देश भर के स्टूडेंट्स क्या चाहते हैं। अब मैं आपसे सिंपल सा एक सवाल पूछना चाहूँगा, ये रहा ए और ये रहा बी और ये रहा सी और साथ ही साथ नीचे वाला जो ऑप्शन है ये रहा डी। अब आप लोग नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा क्या आप लोग ए वाले ऑप्शन से एग्री हैं। अगर एग्री हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में यस लिखिएगा, अदरवाइज एग्री नहीं है तो आप लोग इनमें से ए बी सी डी में से चार ऑप्शन में से आप कौन से ऑप्शन पे एग्री हैं नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो टर्म टू के एग्जाम को लेकर पोल में यहाँ पे कुछ इस तरीके से बातें निकल के सामने आई है जो आप लोग स्क्रीन पे इस वक्त देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं
बच्चों पढ़ाई में डाउट्स आते हैं, सॉल्व नहीं हो पा रहे हैं तो घबराओ मत, इसका सॉल्यूशन है डाउटनट ऐप। यानी कि आपको जिस भी क्वेश्चन में डाउट आते हैं उस क्वेश्चन की फोटो खींचो और पाँच सेकंड के अंदर आपको उसका वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। यानी अब आप अपने अनलिमिटेड सवाल पूछिए कहीं भी कभी भी, चाहे आपका सवाल क्लास सिक्स टू ट्वेल्व तक का हो, आई I T, JEE या नीट का हो, या फिर सीबीएसई, यूपी, बिहार, राजस्थान या किसी अन्य बोर्ड का हो, कोई भी subject physics, chemistry, math, biology या साइंस का हो, सभी के डाउट का सोल्यूशन आपको मिलेगा डाउटनट ऐप पे। साथ ही डाउटनट पे चल रही है class nine to twelve, I T, JEE या नीट के बच्चों के लिए ऑनलाइन क्लासेस, जिसका हिस्सा बनकर के देश भर के सभी राज्यों से बच्चे लेके आए हैं रैंक वन। तो अभी डाउनलोड करिए डाउटनट, अपने सभी डाउट को भगाइए और ले, और ले आइए टॉप रैंक।
टर्म वन के रिजल्ट को लेकर भी, यानी कि रिजल्ट को लेकर देश भर में अभी क्या चल रहा है, बच्चों के अंदर जो है टर्म वन के रिजल्ट को लेकर भर भर के गुस्सा है, क्योंकि सीबीएसई बोर्ड ने रिजल्ट को लेकर इतना ज़्यादा देरी कर दी है कि बच्चे जो है परेशान हो चुके हैं। सभी बोर्ड ने टर्म वन के रिजल्ट को जारी कर दिया है, केवल सीबीएसई बोर्ड बच गई है और ना ही सीबीएसई बोर्ड अभी रिजल्ट को लेकर कोई अपडेट देने को तैयार है और ना ही जो है डेट देने को तैयार है कि किस दिन आपका रिजल्ट आएगा। लेकिन इसी बीच बात करें तो देश भर में अभी क्या चल रहा है, जैसे कि मैं आपको हमेशा बताता रहता हूं, रिजल्ट को लेकर देश भर की मीडिया क्या कह रही है। तो रिजल्ट को लेकर एक नया यहाँ पे ट्रेंड निकल के सामने आया है। जैसे कि मैंने आपको कल ही बताया था, रिजल्ट को लेकर देश भर की मीडिया फिर से एक्टिव हो चुकी है और इन्होंने रिजल्ट को लेकर एक सबसे क्लोजली जो है इन्होंने बताया है और सबसे बड़ी बात इन्होंने कही है और इन्होंने ये दावे से कहा है, ये खुलकर ये कह रहे हैं कि एक सबसे बड़ी अपडेट है जो रिजल्ट को लेकर हम आपके सामने लेके आए हैं, वही अपडेट है कि सीबीएसई बोर्ड जो है टर्म वन का रिजल्ट जो है आपके जो ये वीक स्टार्ट होने वाला है, यानी मंडे वाला जो वीक स्टार्ट होने वाला है, मंडे ट्यूसडे से जो नया वीक स्टार्ट होगा, इसमें आपका रिजल्ट 100 परसेंट सीबीएसई बोर्ड जारी कर देगी। ऐसा दावा जो है देश भर की हर एक मीडिया कर रही है। यानी कि सीबीएसई बोर्ड की रिजल्ट को लेकर जो बड़ी अपडेट आप लोग के लिए निकल के सामने आ गई है और देश भर की मीडिया में क्या चल रहा है तो आप लोग यहाँ पे देखिएगा। टर्म वन के रिजल्ट को लेकर टाइम्स नाउ की तरफ से एक सबसे बड़ा दावा किया गया है। जैसे कि टाइम्स नाउ ने कल ये दावा किया था कि रिजल्ट आपका दिस वीक में आ सकता है, यानी कि आपका मंडे से जो नया वीक स्टार्ट होगा उसमें जारी किया जा सकता है। इसी बीच इन्होंने वीक को जो है टोमोरो में बदल दिया है। यानी टाइम्स नाउ की रिपोर्ट की माने तो टाइम्स नाउ का ये कहना है कि आपका जैसे ही नया वीक स्टार्ट होगा और नए वीक का जो पहला दिन होगा मंडे, मंडे को ही जो है सीबीएसई बोर्ड रिजल्ट को जारी कर सकती है। लेकिन एक बात मैं आपको फिर से बता दूं, सीबीएसई बोर्ड ने कोई अभी तक डेट नहीं दिया है रिजल्ट जारी करने को लेकर, ये टाइम्स नाउ का कहना है। और टाइम्स नाउ जैसे देश भर की कई सारी मीडिया यही बातें कह रही है। जैसे कि मैं आपको शुरू से ही कह रहा हूँ, मीडिया में क्या चल रहा है वो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, लेकिन सीबीएसई बोर्ड ने फिलहाल अभी रिजल्ट को लेकर कोई भी क्लैरिफिकेशन नहीं दिया है कि रिजल्ट आपका किस वक्त जारी किया जाएगा। ये बातें जो मैं आपको बता रहा हूँ ये वो बातें हैं जो देश भर की अलग अलग मीडिया में अभी चल रहा है रिजल्ट को लेकर, जिसमें टाइम्स नाउ का रिपोर्ट आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। रिजल्ट को लेकर ये कल का दावा कर रहे हैं और साथ ही साथ और भी कई सारी साथ साथ जो मीडिया है वो रिजल्ट को लेकर जो है टुमारो को लेकर सबसे ज़्यादा दावा कर रही है। तो फ्रेंड्स सीबीएसई बोर्ड रिजल्ट को लेकर कुछ कहेगी तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, लेकिन फिलहाल जो है मीडिया जो अपना दावा कर रही है वो उनका दावा आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, लेकिन कोई ऑफिशियली जो है अभी कंफर्मेशन इसके रिगार्डिंग नहीं है। जैसे ही होगा वो अपडेट जो है सबसे पहले मैं आप तक पहुंचाऊंगा। तो रिजल्ट को लेकर बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। फ्रेंड्स फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में। अगर आपको हमारे चैनल अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक करके जरूर जाइएगा और साथ ही साथ चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिएगा ताकि अगली जब वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।